पूर परधान मंतरी अटल ब्यारी वाजबई ऐसे चुनिंदन नेताओं में से थे जिनके पक्ष और विपक्ष दोनों तरब मित्र हुआ करते थे इसलिए उन्हें राजनिती में आजात शत्रू कहा जाता है आज उनकी जेंती पर पूरा देश उस नेता को याद कर रहा है उ परधान मंतरी जवारलाल नहरू की तस्वीर हटा दी गई थी जरत सोची अगर अटल होते तो क्या कहते एक बार भरी संसद में उन्होंने नहरू की तस्वीर का किस्सा सुनाया था यह दो दशक से भी जादा समय पहले की बात है संसद में वाजपई का भाशन चल रहा था उन्होंने कहा था कि साउथ ब्लॉक में नहरू जी का चितर लगा रहता था मैं आते जाते वहाँ देखा करता था नहरू जी के साथ सदन में नोग जोग भी हुआ करते थी वह मुस्करा कर बोले मैं नया था पीछे बैटता था कभी कभी तो बोलने के लिए मुझे वाक कोई उत्तर नहीं दे पाया, वो चित्र वहां फिर से लगा दिया गया, यह सुनते ही सदन में बैठे सदस्यों ने मेज थब थबा कर उनका स्वागत किया, तब अटल ने कहा था कि क्या इस भावना की कदर है, क्या देश में ये भावना पन पे, ऐसा नहीं है कि नहरू जी से मतभेज नहीं थे, और मतभेज चर्चा में गंभीर रूप से उभर कर भी सामने आते थे, वाजपई ने उसी भाशन में कहा था कि मैंने एक बार पंडिजी से कह दिया था, कि आपका एक मिला जुला व्यक्तित है, आप में चर्चिल है, और चेंबर लिन भी है, वह नराज नहीं हुए, शाम को किसी बैंकेट में उनसे मुलकात हुई, तो उन्होंने कहा, आज तो बड़ा जोड़दर भाशन दिया आपने, और हस्ते हुए चले गए, 1924 में आज ही के दिन भारत के पूर परधान मंतरी अटल बिहरी वाजपई का जन्म हुआ था, MP विधान सबा में नहरू की तस्वीर हटाने पर कॉंग्रेस ने विरोज जताया, तब नम निराचित अध्यक्ष नरेंदर सिंग तोमर ने इस पर निरने लेने के लिए विधायकों की एक समीती गठित की है, दरसल विधान सबा अध्यक्ष के आसन के पीछे नहरू जी की तस्वीर लगी रहती थी और जुलाई में इस तस्वीर को हटा कर समीधान निर्माता बाबा साहिब अंबेट गर की तस्वीर लगा दी गई, वैसे भी भाजबा कई मुद्दों को लेकर नहरू पर हमेशा आरोप लगाती रहती है